हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप लोग? आपका स्वागत है prajapati gaming चैनल पर। दोस्तों आज मैं आपको एक ऐसा ग्लिच बताने वाला हूं, अगर आप यह ग्लिच करते हैं ना तो कोई भी बंदा आपको मार नहीं पाएगा और आप पूरी की पूरी स्कोर अकेले खा सकते हैं। दोस्तों यह बहुत ही कमाल का ग्लिच है। इसके बाद मैं एक एक ग्लिच लाऊंगा, ठीक है। वैसे तो अभी थोड़ा सा बिजी था, वीडियो नहीं बना पा रहा था, उसके लिए सॉरी, बट आज का यह ग्लिच देखने के बाद आप भी खुश हो जाएंगे। और अगर आप लास्ट जोन में यह ग्लिच कर लेते हैं ना तो कोई भी बंदा आपको मार नहीं पाएगा और आप इजीली सबको मार पाएंगे। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और जान लेते हैं हम यह ग्लिच कैसे करेंगे। लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले हम आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहते हैं, प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर देना और आप इस वीडियो को शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, घंटी को ऑल पे कर देना। और हाँ दोस्तों, 25 तारीख को गिवे का रिजल्ट आने वाला है, तो 25 तारीख का वेट कर लेना। अगर अभी तक आपने गिवे पार्टिसिपेट नहीं किया तो आप पार्टिसिपेट कर सकती हैं। अगर आपको यूसी चाहिए तो हमने एक वीडियो बनाई थी, आप जाके वह वीडियो देख सकती हैं। तो दोस्तों यह ग्लिच करने के लिए आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, आपको रूनिक मोड को सेलेक्ट करना है। रूनिक मोड सेलेक्ट करने के बाद में आपको इस पावर को सेलेक्ट करना है, ठीक है। यह जो वाल वाली पावर है आपको इसको सेलेक्ट करना है। अब दोस्तों आप इस ग्लिच को कहीं पर भी कर सकती हैं, किसी भी वेयर हाउस में, स्क्वाड हाउस में, छत पे, ज़मीन पर, या तो लास्ट जोन में, कहीं पर भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले गन ऑन हाथ में नहीं लेना है, ठीक है। कुछ भी आपको हाथ में नहीं लेना है। आपको सिंपली इस पावर को यूज करते हुए, इस पावर को यूज करते हुए, जैसे यह पावर आप यूज करेंगे आपको थोड़ा सा आगे जाना और जंप करना है, ठीक है। जब आप जंप करेंगे आप इसके अंदर आ जाएंगे। आप देख सकते हैं आपको कुछ इसी तरह से करना है। आप देख सकते हैं कि मैं इजीली अंदर आ चुका हूं। शायद आपका फर्स्ट टाइम में ना हो, लेकिन सेकेंड टाइम में हो जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं है, बहुत ही आसान है। दोस्तों जब मैं यह ग्लिच किया तो मेरे दोस्त भी हैरान हो गए, भाई यह कैसे ग्लिच किया। और हाँ दोस्तों मैं आपको बता दूं, यह ग्लिच करने के बाद में अगर आपके पास कोई नेट करता है, मतलब आपके साथ कुछ भी नहीं होने वाला, नेट का भी असर आपके पास नहीं होगा। आप देख सकते हैं कि मेरा बंदा नॉक हो जाता है, बट मुझे थोड़ा भी नेट, मतलब नेट का एक परसेंट भी डैमेज नहीं होता। और दोस्तों आप इसके अंदर से इजीली दोनों साइड के बंदों को इजीली मार सकते हैं, ठीक है। आपको थोड़ा भी प्रॉब्लम नहीं होगी और आप सारे के सारे बंदों को इजीली मार सकते हैं। दोस्तों अगर आप इसके अंदर फंस जाते हैं तो आप ऐसे ही नहीं निकल पाएंगे। आपको एक छोटा सा काम करना है। अगर आपके पास मिली वेपन है तो आप मिली वेपन से इस पत्थर को फोड़ के आप बाहर निकल सकते हैं। अगर आपके पास मिली वेपन नहीं है तो आप अपने दोस्त को बोल देना, जब वह ब्रेक करेगा इस पत्थर को, इस आइस को, तो आप इजीली बाहर निकल पाएंगे। तो दोस्तों काफ़ी कमाल की ट्रिक है। अगर आप लास्ट जोन में फंसते हैं ना तो भाई आप यह ट्रिक करके देखना, कसम से बंदे पागल हो जाएंगे और आप इजीली सबको मार पाएंगे। तो उम्मीद करता हूं कि आपको यह छोटी सी video pasand आई होगी। video pasand आती तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।